नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Acharya jagendra Mishra। मकर राशि वालों, जून के महीने में आपके साथ होगा कुछ ऐसा कि बयां करना भी होगा मुश्किल। बुझी समा भी जल सकती है, तूफानों से कश्ती भी निकल सकती है। होके मायूस यूं ना अपने इरादे बदल, तेरी किस्मत कभी भी बदल सकती है। दोस्तों, रंग भरे इस दुनिया में निराश होने की ज़रूरत नहीं है। इस दुनिया में असंभव कुछ भी नहीं है। हम सब कुछ वह कर सकते हैं जो हम सोच सकते हैं, और वह हम सब कुछ कर सकते हैं जो हम सोच सकते हैं। दोस्तों, आज तक हमने पहले कभी नहीं सोचा, वो भी हम कर सकते हैं, ये भी सत्य है। दोस्तों दोस्तों हम जानते हैं कि मुसीबतों से भागना नई मुसीबतों को निमंत्रण देने के समान है। वर्तमान परिस्थितियां आपको हैरान कर रही है, लेकिन चिंता करना छोड़ दीजिए, क्योंकि जीवन में आप जिस मुसीबतों का सामना कर रहे हैं वह परिस्थिति जून के महीने में दूर होने वाली है। मकर राशि वालों, फिर से आपकी उजड़ी हुई दुनिया में भाग्य का साथ मिलने वाला है। यानी दोस्तों, हमें मालूम है कि दूर से आपके रास्ते बंद नज़र आते हैं, लेकिन खुशी इस बात की है कि वह सारे रास्ते अब खुलने वाले हैं, क्योंकि आपके राशि के स्वामी स्वयं शनिदेव आपकी राशि में बैठे हुए हैं वक्री होकर, और दोस्तों साथ में गुरुदेव यानी बृहस्पति जी भी बैठे हुए हैं। दोस्तों, यहाँ पर अगर हम बात करें मंगलदेव की, तो लाभ भाव के स्वामी आकर द्वितीय भाव में बैठे हुए हैं, जो कि धन योग से परिपूर्ण बना रहे हैं। यानी जून के महीने में आपको रियल एस्टेट प्रॉपर्टी से संबंधित यानी जिन चीज़ों के कारक मंगलदेव है आपको देने वाले हैं। तरक्की के दाता यहाँ पर अगर बात करें बुधदेव की, तो बुधदेव छठे भाव में बैठे हुए हैं और शुक्रदेव जो कि अपने स्वयं की राशि पंचम भाव में सूर्यदेव के साथ बैठे हुए हैं। दोस्तों, जून के महीने में अगर हम सूर्यदेव की बात करें तो 14 जून तक पंचम भाव में शुक्रदेव के साथ रहेंगे और 15 जून की सुबह जब वो मिथुन राशि में जाएंगे तो एक बार फिर वो बुधादित्य राजयोग का निर्माण करेंगे, जो आपके लिए बहुत ही अच्छा बेहतर साबित होने वाला है। दोस्तों, मंगल देव मन के यानी कि आपके मनोकामना पूर्ण करने वाले मंगल ग्रह द्वितीय भाव में बैठे हैं, लाभ भाव के स्वामी भी है और चतुर्थ भाव के स्वामी हैं, तो भूमि प्रॉपर्टी से संबंधित तमाम चीज़ें आपको देने में सक्षम है। दोस्तों, ये जो तमाम ग्रहों की स्थिति है, इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि जून के महीने में मकर राशि वालों आपका भाग्य ही बदल जाएगा। तो आइए जानते हैं यहाँ पर मकर राशि वालों, जून 2020 के अनुसार जून के महीने में बहुत सारा बदलाव आपके साथ होने जा रहा है, जो आपके लिए लाभदायी साबित होगा। व्यापार करते हैं, व्यवसाय करते हैं, बिजनेस करते हैं आप, तो भारी परिवर्तन के चलते आपको अपेक्षा से ज़्यादा अधिक धन लाभ प्राप्त होने के योग बन रहे हैं। साथ ही मान सम्मान की प्राप्ति होगी। जून के महीने में मकर राशि वालों आपको भरपूर उन्नति और सफलता आपके हाथ लग सकती है, यानी जिसके चलते आप अपने कार्य क्षेत्र में अधिक धन लाभ कमाने के अवसर आपको प्राप्त हो सकते हैं। दोस्तों, आपकी मनोकामनाएँ पूर्ण होने, होने वाली है। आप लिख कर ले लीजिए कि जून का महीना मकर राशि वालों आपके लिए आपकी आर्थिक स्थिति को इतना मजबूत कर देगा जिसके बारे में जो पिछले माह आपने मंदी का दौर झेला था उसकी भरपाई करते नजर आएगा। कार्यक्षेत्र में आपका परिश्रम आपको नई पहचान दिलाएगा। मकर राशि वालों, यदि आप कोई जॉब करते हैं, नौकरी करते हैं या जॉब और नौकरी को लेकर चिंतित हैं तो ये चिंता करना छोड़ दीजिए, क्योंकि आपके लिए जून लास्ट तक में एक नई नौकरी मिलने के अवसर आपको मिलेगा, जिसके चलते आपका रोज़गार चलेगा। दोस्तों, आपके लिए नौकरी के लिए, जॉब के लिए नया रास्ता खुल जाएगा। दोस्तों, अभी थोड़ी दिक्कत चल रही है, थोड़ी परेशानी ज़रूर चल रही है, जिस परेशानी का सामना कर रहे हैं आप, लेकिन वह परेशानी अब आपकी जून के महीने में ख़त्म हो जाएगी। मकर राशि वालों, आपके राशि के स्वामी स्वयं यहाँ पर शनिदेव भी विराजमान हैं, जो कि द्वितीय द्वितीय भाव के स्वामी भी हैं, धन योग के स्वामी हैं। तो ऐसे में आपको पैतृक संपत्ति भी मिलने के योग बन रहे हैं। जून के महीने में आपको आपके पिताजी का साथ मिलेगा, साथ ही सहयोग मिलेगा, माता का भी साथ मिलेगा। दोस्तों, आपको ज़मीन प्रॉपर्टी से संबंधित कोई ज़मीन या प्रॉपर्टी आप खरीदारी कर सकते हैं। दोस्तों, नौकरी मिलने के प्रबल योग बन रहे हैं और सफलता आपको मिलेगी। ऑफिस में आपके उच्चाधिकारियों से आपका सहयोग, यानी कि आपको सहयोग मिलेगा और उनका साथ भी आपके साथ रहेगा और जो परेशानियां चल रही है आपके वैवाहिक जीवन में वो भी दूर होंगी। वाद विवाद से बचना होगा। यदि आप शेयर मार्केट और लॉटरी सेक्टर में अगर आप आजमाना चाहते हैं, अपना भाग पैसा लगाना चाहते हैं, तो जून के महीने में मकर राशि वालों आपके लिए लकी साबित होने वाला है। आप इन क्षेत्रों में ज़बरदस्त पैसा कमा सकते हैं। दोस्तों, इस समय शत्रु विरोधी चाह कर भी आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। शत्रु कितना भी चाहे वो आपसे पीछे ही रहेगा। आप शत्रुओं से आगे निकल जाएंगे तरक्की करते हुए। इस जून के महीने में मकर राशि वालों अपने बिजनेस का आप विस्तार कर सकते हैं। अभी तो फ़िलहाल थोड़ी दिक्कत ज़रूर चल रही है, लेकिन इस दिक्कत से आगे निकलकर आप जो आपकी कुंडली में जो मजबूत योग इस समय बन रहे हैं जून के महीने में, तो आपके लिए यानी कि लकी साबित होने वाला है। और दोस्तों, यहाँ पर आपको अच्छे कंपनी से जॉब के लिए ऑफर आ सकते हैं। यूँ कहें कि परिवर्तन की स्थिति आपके लिए बन सक बन रही है, जिसके चलते मकर राशि वालों आपको मातृभूमि में भी जाने का अवसर प्राप्त हो सकता है। आपको अपने परिवारजनों से मिलने का अवसर प्राप्त हो सकता है। इस समय आपके लिए यात्रा भी बन रही है। स्वास्थ्य संबंधी अगर कोई परेशानी चल रही है तो इस समय आप जितना हो सके गायत्री मंत्र का जाप करें। आपके माता का इस समय स्वास्थ्य थोड़ा खराब हो सकता है। दोस्तों, शेयर मार्केट लॉटरी सेक्टर में आपको ज़बरदस्त लाभ देखने को मिलेगा।
दाम्पत्य जीवन की बात करें तो जो एक मनमुटाव चल रहा था पिछले काफ़ी पिछले महीने से, अब वो खत्म होने वाला है। एक प्रेम संबंध में प्रगाढ़ आएगी, यानी मजबूती आएगी और जो लोग नए लव पार्टनर की तलाश में हैं उनके लिए अच्छा ये जून का महीना कहा जा सकता है। प्रेम संबंध में जो लोग बंधे हुए हैं उनके लिए यहाँ पर बहुत लकी साबित होने वाला है। दोस्तों, ये जून का महीना मकर राशि वालों के लिए बहुत बेस्ट साबित होने वाला है। दोस्तों, मैं ईश्वर से यही कामना करता हूं कि आपके लिए जून का महीना आपके लिए बहुत लकी साबित हो और आपकी सारी इच्छाएं पूर्ण हो। तो दोस्तों, जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे शेयर करिए। जय शनिदेव।